बिहार में जारी सियासी उथल पुथल के बीच मितीश कुमार ने बिहार के सीम की कुरसी एक बार फिर से संभाल ली है इसी के साथ ही जनता दल युनाइटेट का राश्ट्रिय जनता दल से नाता तूट गया और 17 महिने पुरानी गडबंधन सरकार धराशाई हो गई इन सब के बीच सबसे बड़ी बात ये है कि नितीश कुमार की सीम की कुरसी पर कोई आँच नहीं आई RGD का साथ छोड़ कर अब नितीश कुमार ने दोबारा बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बना ली है हाला कि RGD नेता नितीश से खासे नाराज हैं और बयानबाजी का दौर जारी है 9 वी बार राज्य के CM बने नितीश कुमार के पास करोडों की संपत्ती है कितनी है उनकी संपत्ती आपको इस वीडियो में बताएंगे बिहार की सत्ता पर लंबे समय से काबिज नितीश कुमार को विपक्ष पल्टू कहकर भी संबोधित करती है लेकिन वो किसी भी पार्टी के साथ क्यों न रहे उनकी छवी को लेकर कोई कीचर नहीं उचाल पाता और ये उनकी सबसे बड़ी ताखत भी मानी जाती है समपत्ती की बात करें तो नितीश कुमार हर साल अपनी समपत्ती का ब्योरा सारवजनिक करते हैं इसी के साथ ही बिहार सरकार की वेब साइट पर उनकी पार्टी के सरकार में शामिल मंत्रियों की नेट वर्थ की जानकारी भी शेयर की जाती है बीते साल 2030 के आखिर दिन यानी 31 दिसंबर को वेबसाइट पर पूरा लेखा जोखा शेयर किया गया था नौवी बार बिहार के CM बनने जा रहे नितीश कुमार की नेट वर्थ 1 करोड 64 लाख रुपए की है इसमें उनकी चल और अचल संपत्ती दोनों शामिल है जानकारी की माने तो उनके पास कैश 22,552 रुपए है जबकि उनके बैंक खातों में कुल जमाराशी 49,202 रुपए है अपने ब्योरे में उन्होंने जो जानकारी शेयर की है उसके मुताबक नितीश कुमार के पास 13 गाएं और 10 बच्रे हैं जिनकी कुल कीमत 1,45,000 रुपए बताई गई है नितीश कुमार के पास मौजूद अनसंपत्यों की बात करें तो उनके पास एक फोड एक एक स्पोर्ट कार है जिसकी कीमत 11,32,000 रुपए है आवुशन के रूप में उनके पास 1,28,000 की दो सोनी की अंगूठियां कीमत 1,48,000,000 रुपए है नितीश कुमार ने जब साल 2004 में से खरीदा था उस समय इसका प्राइज महज 13,78,000 रुपए था बताते चलें कि बेटे से 5 गोना कम संपत्ती बिहार के सीम के पास है बले ही वो एक करोड रुपए से जादा की संपत्ती है लेकिन साल 2022 की आई एक रिपोर्ट पर गौर करें तो उनके मुकाबले बेटे निशान्त के पास करीब 5 कोना ज्यादा संपत्ती नितीश कुमार से है